Hello aspirants, welcome back to MP exam Wallah. This is Prachi Chaubey और आप सभी को पता है हमारे सफलता बैच में यहाँ पे हम इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स को कवर करवा रहे हैं जिनकी एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। आप पिछले साल के क्वेश्चन पेपर को उठाएंगे तो आप देखेंगे कि 1857 revolt है ना, यहाँ से अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ऐसा कोई भी पेपर नहीं है जिसमें यहाँ से क्वेश्चन ना आया हो। क्यों? क्योंकि हमारे लिए ये फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस था अगेंस्ट ब्रिटिशर्स, इसलिए ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें किस तरीके से क्वेश्चंस आते हैं वो हम आगे चल के देखेंगे। ये बात है लगभग 1600 के टाइम की, जब क्वीन एलिजाबेथ ने एक कंपनी को चार्टर दिया था कि जाओ और जाके ईस्ट में काम करो, और इसलिए इस कंपनी का नाम पड़ा था ईस्ट इंडिया कंपनी। और ईस्ट इंडिया कंपनी ने खुद की सुपीरियॉरिटी को किस तरीके से बनाया और किस तरीके से धीरे-धीरे करके ईस्ट के जितने भी नेशंस थे, जितने भी एम्पायर थे, उनको कैप्चर किया और एक-एक एम्पायर करके दहते चले गए। तो इसीलिए यहाँ पर धीरे-धीरे जिस तरीके से जो ईस्ट इंडिया कंपनी है वो अपना फैलाव कर रही थी, भारत में विस्तार कर रही थी, एक्सपेंशन कर रही थी अपनी डिफरेंट डिफरेंट पॉलिसीज से। और इन पॉलिसीज़ जो, जो भी पॉलिसीज़ वो लेके आए थे, इन सारी पॉलिसीज़ से जो भारतीय थे, that is Indians थे, वो बहुत ज़्यादा दुखी थे। और यही कारण है कि कहीं ना कहीं हमें एक रिवोल्ट यहाँ पे देखने को मिला है और इसी रिवोल्ट का नाम है 1857 की क्रांति, that is the revolt of 1857। तो this was just a background of revolt of 1857। अब यहाँ पे हम सबसे पहले इसके कॉजेस जान लेते कि आखिरकार ये जो रिवोल्ट हुआ है 1857 का, ये क्यों हुआ है, है ना, आखिरकार ऐसा हुआ क्या। तो देखिए, कभी भी कोई भी इवेंट होता है तो उसके पी-, पीछे एक कारण नहीं होता, there are number of causes which are behind any event, है ना। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो हमारे सामने बहुत सारे कॉजेस जो हैं वो यहाँ पे निकल के आते हैं। For example political causes, social causes, religious causes, economic causes and immediate cause also. तो अगर मैं सोशल कॉजेस की बात करूंगी तो आप यहाँ पे देखोगे, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, एक्चुअली यहाँ कॉजेस नहीं लिखा है क्योंकि मेंस का टॉपिक है, बट स्टिल, uh, मैं थोड़ा सा आपको ब्रीफ में यहाँ पे इंट्रो जो है इसका दे देती हूँ, है ना। तो सोशल कॉजेस की अगर मैं बात करूँगी तो आप सभी को पता है जब ब्रिटिशर्स हमारे यहाँ आए हुए थे तो उन्होंने जो हमारी सोसाइटी में जितने भी आप कह सकते हो सोशल इविल्स थे उनको अप्रूव किया था, जैसे कि सती प्रथा थी, सती सिस्टम को विलियम बेंटिक ने किया था, फीमेल इन्फेंटिसाइड को बैन किया था। उसके बाद, अ, लॉर्ड कैनन ने विडो रीमैरिज एक्ट को प्रमोट किया था, विडो रीमैरिज एक्ट भी आया था, है ना। तो इस तरीके से कई सारे ऐसे इन्होंने स्टेप्स लिए थे ईस्ट इंडिया कंपनी ने, जो कि सोसाइटी को ऐसा लग रहा था कि वो हमारे बीच में इंटरफेरेंस है, मतलब ये लोग हमारे बीच में क्या कर रहे हैं, इंटरफेयर कर रहे हैं। और इसी बात से जो लोग थे वो दुखी के दुखी थे। सेम अगर केस में ट्राइबल्स का ले लूँ तो फॉरेस्ट लॉ को इंट्रोड्यूस करने के बाद जो ट्राइबल्स थे उनका इवैक्यूएशन कर दिया गया था फॉरेस्ट से, and due to the evacuation of tribals from the forest, forest क्योंकि उनकी लाइफ है, जैसे कि हमारी लाइफ में कोई ना कोई पर्सन होता है, फैमिली मेम्बर्स होते हैं, हमारी जो लिवलीहुड है वो किसी ना किसी तरीके से सस्टेन होती है, चाहे वो एग्रीकल्चर हो, किसी की जॉब हो या कोई अदर मीन्स ही क्यों ना हो। तो ऐसे ही ट्राइबल्स की जो लिवलीहुड है that is completely dependent on forest. तो उनका इवैक्यूएशन करा देना मतलब उनके हाथों से उनकी लीवलीहुड को छीनने जैसा होता है, ठीक है। तो यही कारण है ट्राइबल्स ने भी यहाँ पे रिवोल्ट किया था। तो these are the social causes कि आखिरकार जिस आउटरीच की हम बात कर रहे हैं, जिस गुस्से की हम बात कर रहे हैं, वो किस तरीके से बाहर निकला था, क्योंकि उसके पीछे सीरीज ऑफ ऐसे ऐसे इवेंट्स हुए थे जिस, जिसने हम कह सकते हैं कि it give impetus to the revolt of 1857। अब सोशल कॉजेस के बाद इकोनॉमिक कॉज की मैं बात करूंगी तो मैंने आपको जब भी मैं पढ़ाती हूँ मैं बताती हूँ कि भाई ब्रिटिशर्स क्या थे। ब्रिटिशर्स एक लालचियों का ग्रुप था, चाहे वो बैटल्स की बात कर लूँ, चाहे पॉलिसीज़ की बात कर लूँ, किसी स्टेप की ही बात क्यों ना कर लूँ, उसमें हर तरीके से हर स्टेप में ब्रिटिशर्स अपना प्रॉफिट देखते थे। प्रॉफिट जब बैटल ऑफ प्लासी हुआ था, बैटल ऑफ बक्सर हुआ था, तो उन्होंने दीवानी राइट, निजामत राइट भी इंट्रोड्यूस किया था। तो उन्होंने जो दीवानी राइट था वो खुद ले लिया था, क्यों? क्योंकि उसमें रेवेन्यू था, एडमिनिस्ट्रेशन वाला पार्ट नहीं लिया था। तो हर छोटे छोटे इवेंट से हमें पता चलता है कि ब्रिटिशर्स कितने बड़े लालचियों का ग्रुप था। तो इकोनॉमिक पॉलिसी इसमें आप देखोगे तो भाई टैक्सेशन, उनकी पॉलिसी जो टैक्स, एक्स्ट्रा टैक्स लगा रहे थे वो भी बहुत ज़्यादा गलत था। दूसरी चीज़, उन्होंने जो लैंड रेवेन्यू इंट्रोड्यूस इंट्रोड्यूस किया था, लैंड रेवेन्यू की पॉलिसी, महलवाड़ी सिस्टम हो, है ना, परमानेंट सेटलमेंट हो या रैयतवाड़ी क्यों ना हो, तो ये जो उनकी पॉलिसीज थी इन्होंने कहीं ना कहीं it harshes the peasant और the farmers of the India brutally. तो इसीलिए इकोनॉमिक कॉजेस, जो इकोनॉमिक बेसिकली जो स्टेप्स थी ईस्ट इंडिया कंपनी की, उन्होंने कहीं ना कहीं हमारे भारत के पेजेंट्स हों, फार्मर्स हों या लोकल पीपल हों, उनको कहीं ना कहीं हर्ट कर दिया था और कहीं ना कहीं उनको इकोनॉमिकली अनस्टेबल बना दिया था, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये भी एक कॉज रहा है किसके लिए, 1857 रिवोल्ट का। फिर यहाँ पे मैं पॉलिटिकल कॉज की बात करूँगी तो पॉलिटिकल कॉज में आप सभी को पता है कि लॉर्ड डलहौसी के टाइम पे उन्होंने डॉक्ट्रिन ऑफ लेप्स को इंट्रोड्यूस कर दिया था। And what is doctrine of lapse, आप सभी को पता है डॉक्ट्रिन ऑफ लेप्स मतलब कि आ, कोई भी राजा का अगर ब्लड सन नहीं है, मतलब कि उसकी खुद की संतान नहीं है, सन नहीं है, डॉटर की बात नहीं हो रही, सन की बात हो रही, सन नहीं है तो मतलब कि वो जो किंगडम है वो किस किस में लेप्स हो जाएगा, वो ब्रिटिशर्स की कॉलोनी में लैप्स हो जाएगा, लेप्स हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं? तो this is doctrine of lapse. और इस तरीके से हमारे जब 1857, 1850s की जब बात करूंगी मैं, तो वहाँ पर ऐसे कई सारे राजा रजवाड़े थे जहाँ पर उनका ब्लड सन नहीं था, एडॉप्टेड सन उन्होंने लिया हुआ था। और यही कारण है कि कई सारे किंगडम जो है डॉक्ट्रिन ऑफ लेप्स की पॉलिसी के थ्रू ब्रिटिश कॉलोनी के अंडर जाके गिर गए थे।
तो पॉलिटिकल कॉज में एक आपका ये हो जाएगा। एक और कॉज है एडमिनिस्ट्रेटिव कॉज। एडमिनिस्ट्रेटिव कॉज में एक इंपॉर्टेंट कॉज है, मैं आपको बता देती हूँ, that is general service enlistment act. आपने शायद इसके बारे में नहीं सुना होगा, बट थोड़ा सा मैं आपको बता देती हूँ। जनरल सर्विस एनलिस्टमेंट एक्ट, ये जो एक्ट है इसको इंट्रोड्यूस किया था लॉर्ड कैनिन ने इन द ईयर 1856। अब मैम इस एक्ट में होता क्या है, बेसिकली ऐसा, ऐसा हमारे सोसाइटी में बहुत सालों पहले ऐसी परंपरा मानी जाती थी कि अगर, अ, कोई पर्सन है वो समुद्र को क्रॉस कर देता है, अगर उसने समुद्र को क्रॉस कर दिया है तो वो अब हमारी कास्ट का नहीं रहेगा, मतलब the society will not accept that person into his और हर कास्ट, अपनी कास्ट में उसको नहीं माना जाएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने समुद्र क्रॉस, अ, क्रॉस कर दिया है, समुद्र क्रॉस करके मैं किसी भी पर्पज से अगर बाहर गई हूँ तो मुझे मेरी कास्ट के लोग जो हैं मुझे एक्सेप्ट नहीं करेंगे। ये पहले परंपरा चलती थी और यही कारण है कि लोग जो हैं समुद्र को क्रॉस नहीं करते थे। जब आप महात्मा गांधी की जो उनकी ऑटोबायोग्राफी है, दैट इज, अ, उनकी ऑटोबायोग्राफी का क्या नाम है, माय एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ, उस अगर ऑटोबायोग्राफी को भी आप पढ़ोगे तो उसमें महात्मा गांधी ने क्लियरली बताया है कि जब मैं, अ, समुद्र को क्रॉस करके बाहर पढ़ने जा रहा था तब गुजराती पीपल ने उनको वार्न किया था कि if you are crossing the समुद्र, if you are crossing the ocean, तो उसके बाद हम आपको एक्सेप्ट नहीं करेंगे। गुजराती जो लोग हैं वो महात्मा गांधी को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि समुद्र को क्रॉस करना बहुत बड़ा सिन माना जाता था, सिन मीन्स पाप माना जाता था। So general service, uh, enlistment act जो है ये इंट्रोड्यूस किया था लॉर्ड कैनिन ने, इसीलिए ताकि जितने भी सेपॉइज जो हैं वो आर्मी में रिक्रूट हो रहे हैं तो उनसे पहले ही साइन करवा लिया जाता था कि भाई आप लोग अगर रिक्रूट हो रहे हो तो आपको हम कहीं पे भी बाहर भेज सकते हैं। और बाहर क्यों भेजना है? क्यों? क्योंकि ब्रिटिशर्स की लड़ाई कहीं ना कहीं बाहर होती रहती थी तो उनको जो है आर्मी की ज़रूरत होती थी और वो आर्मी कहीं और से नहीं बल्कि इंडिया के लोगों को ही उठा के ले जाते थे, क्योंकि India was having the rich potential of human resource at that time. So ये जो जनरल सर्विस एनलिस्टमेंट एक्ट है आपका, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है और बहुत ही एक कॉज हो जाता है जो कि, अ, मिलिट्री जो पीपल होते हैं, सेपॉइज होते हैं, उनके अंदर गुस्सा पैदा कर देता है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट आपका कह सकते हो कि, अ, इस, ये भी एक इंपॉर्टेंट कॉज है। नेक्स्ट हम चलते हैं यहाँ पे आपके ये वाले कॉज, इमीडिएट कॉज पे चलते हैं कि भाई आखिरकार ये रिवोल्ट हुआ क्यों। एक्चुअली आपसे पेपर में भी पूछा जा सकता है भाई कि ये जो मैं आपको कॉजेस बता रही हूँ कि which among the following is the cause of 1857 revolt, 1 2 3 4 option करके आपको दे देंगे, फिर पूछेंगे A and B, B and C, all of the above, जो भी। तो इसलिए कॉजेस जानना आपके लिए ज़रूरी है। ओके, सो मैं अगर इमीडिएट कॉज की बात करूँगी तो इमीडिएट कॉज में, अ, यहाँ पे आप देखोगे तो, अ, <clears throat> सबसे पहले ये जो सेपॉइज हैं जो ईस्ट इंडिया कंपनी में रिक्रूट हुए थे, ये लोग बेसिकली मिलिट्री मेंस थे, है ना। सेपॉइज मतलब कि सिपाही थे, है ना। इसको यहाँ पे जो ब्रिटिशर्स थे वो सिपाही को सेपॉइज बोलते थे, तो आप लोग इसमें कंफ्यू-, आपको इसमें कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। तो ये जो सेपॉइज थे, अगर मैं इन सेपॉइज की बात करूँगी तो आप यहाँ पे ये देखोगे कि पहले ये लोग जो हैं आ, क्या यूज़ करते थे, एक राइफल यूज़ किया करते थे, ठीक है, राइफल यूज़ किया करते थे। अब उस राइफल में थोड़ी सी प्रोसीजर बता देती हूँ भाई क्या होता था। अब ये मान लीजिए ये राइफल है और राइफल की जो लंबी सी सामने आप स्टिक देखते हो that is known as barrel, इसको बोला जाता था बैरल। अब इस राइफल को चलाने के लिए ये लोग क्या करते थे, सबसे पहले तो इसमें गन पाउडर डालते थे, तो एक बैग में वो लोग गन पाउडर रखे रहते थे उसको डालते थे, है ना। गन पाउडर को डालने के बाद सेकेंड बैग से वो लोग बुलेट, बुलेट को उठाते थे and then they put the bullet into that barrel by a ramrod, rod की हेल्प से उसको ऐसे ऐसे करके अंदर डालते थे, उसके बाद उसको क्या करते थे, फायर करते थे। तो अब इस प्रोसीजर में आप खुद ही देखो क्या क्या इसमें दिक्कतें हो रही है। सबसे पहली बात कि it is a time taking process, because आप सबसे पहले गन पाउडर डालोगे, फिर बुलेट डालोगे, देन आपको शॉट करने के लिए फायर करना है, तो टाइम टेकिंग प्रोसेस। सेकंड यहाँ पे दिक्कत क्या होती थी, तो सेकंड प्रॉब्लम आपको यहाँ पे आप देखोगे तो भाई हमें पोर्टेबल नहीं था। क्यों? क्योंकि एक बैग आपको गन पाउडर का रखना पड़ेगा और दूसरा बैग आपको बुलेट का रखना पड़ेगा। यस और नो? तो ये जो दिक्कत है ये इसमें होती थी। इसीलिए ब्रिटिशर्स ने अपनी मिलिट्री एफिशिएंसी को बढ़ाने के लिए यहाँ पर जो है एनफील्ड राइफल को इंट्रोड्यूस कर दिया। अब व्हाट इज द डिफरेंस, इसमें डिफरेंस क्या आया कि एनफील्ड राइफल में एक इस तरीके का कार्ट्रिज था और ये जो कार्ट्रिज है इसमें पहले से ही आपकी देखा जाए तो आपका ऊपर जो है, ऊपर आपकी बुलेट होती थी और यहाँ पे आपका गन पाउडर होता था। और इसको इस तरीके से ये फोल्ड होके, जैसे हम किसी को मोड़ देते ना, इस तरीके से ये कार्ट्रिज को फोल्ड कर दिया जाता था। अब ये जो कार्ट्रिज है ये किसकी बनी होती थी, पेपर की। लेकिन ब्रिटेन से इंडिया तक लाने में ये पेपर गल सकता है, ये पेपर सड़ सकता है, यस और नो। इसीलिए ये जो आपका पेपर है इसको ऊपर से ग्रीस कर दिया गया था। क्या कर दिया गया था, ग्रीस कर दिया गया था, ठीक है। अब इसको ग्रीस कर दिया गया था, किससे इसको ग्रीस किया था तो आपको ये पता होना चाहिए, इसको ग्रीस कर दिया गया था लार्ड एंड टैलो से, ठीक है। किससे ग्रीस किया, किया था इसको, लार्ड एंड टैलो से इसको ग्रीस कर दिया गया था। क्यों? क्योंकि इंग्लैंड से जब इस कार्ट्रिज को इंट्रोड्यूस किया जाएगा, इस कार्ट्रिज को लेके आया जाएगा, ताकि वो कार्ट्रिज जो है वो गले ना, ताकि वो सड़े ना, समझ में आए कि नहीं? तो ये आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। फिर अगर मैं आगे बात करूँगी तो यहाँ पे आप अगर आगे देखोगे तो इस तरीके से ये जो एनफील्ड राइफल है इसकी एफिशिएंसी को बढ़ा दिया गया था। अब इसकी एफिशिएंसी को यहाँ पे बढ़ा दिया गया था, लेकिन आप देखो लार्ड एंड टैलो का यूज हो रहा है, मतलब लार्ड एंड टैलो क्या है, ये काउ और पिग का ग्रीस है। सेपॉइज जो थे उनकी आर्मी में या तो वो हिंदू थे या तो वो मुस्लिम थे। जो लोग भी हिंदू थे, आप सभी को पता है cow is considered as very sacred animal in Hindu culture, yes और नो। हम गाय को कितना पवित्र मानते हैं और उसका जो मीट है, उसका जो मांस है, उसको टच करना is a very big sin, yes और नो। और वहीं पे अगर मैं बात करूं मुस्लिम्स की, तो मुस्लिम्स जो हैं वो पिग को, पिग को बहुत गंदा मानते हैं, मतलब इवन मुस्लिम कम्युनिटी में पिग का नाम तक नहीं लिया जाता है।
तो ये जो पिग है, बेसिकली मेरी, मेरी एक फ्रेंड हुआ करती, अ, करती थी, वो जब भी कोई पिग जाता था तो वो क्या कहती थी कि देखो मोर जा रहा है। तो मतलब आप सोचो, फिर हमें भी आदत हुई मोर जा रहा है, मोर जा रहा है। सो व्हाट इज़ द, इसमें क्या समझ में आ रहा है, इसमें हमें ये समझ में आ रहा है कि भाई पिग का नाम लेना भी वहाँ पर मुस्लिम कम्युनिटी उसको सिन मानती है, क्योंकि उसको कंसिडर सेक्रेड नहीं माना जाता है। तो यहाँ पर पे, जो ग्रीस है वो काऊ और पिग की होने के कारण जो सेपॉइज हैं वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गए, बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गए। यहीं पे मैं बात करूँगी मंगल पांडे की। मंगल पांडे के एक बहुत अच्छे दोस्त हुआ करते थे, उनका नाम है कैप्टन गॉर्डन। क्या नाम है? Captain Gordon. अब कैप्टन गॉर्डन उनके बहुत अच्छे दोस्त थे। उन्होंने अपने कैप्टन गॉर्डन से पूछा कि भाई कैप्टन गॉर्डन मुझे ये बताओ कि, अ, ये जो मैं अफवाह सुन रहा हूँ कि ये जो कार्ट्रिज है इसको लार्ड एंड टैलो से ग्रीस किया गया, ये बात सच है कि नहीं? तो तब कैप्टन गॉर्डन कहते हैं कि नहीं, ये बात सच तो नहीं है, ऐसी अफवाहें फैल रही हैं, ये बात झूठ है। और मंगल पांडे जो हैं उस कार्ट्रिज को उन्होंने मुंह से ऐसे छीला और छीलने के बाद इसको यूज़ करके बुलेट में डाला और उसको यूज़ करने लगे, ये यूज़ करने लगे। अब उसके बाद क्या होता है, मंगल पांडे जो है वो ब्राह्मण कम्युनिटी को बिलोंग करते हैं। एक बार वो मंदिर जा रहे थे, मंदिर से लौट रहे थे, और मंदिर से जब वो लौट रहे थे, पूज, सॉरी मंदिर जा रहे थे जल चढ़ाने, जल चढ़ाने जा रहे थे, तब वो स्वीपर, वहाँ पे स्वीपर एक झाड़ू लगा रहा था, तब उसका झाड़ू जो है वो मंगल पांडे को टच हो गया। So Mangal Pandey expressed his outrage and said to him कि आखिर तुमने अपना झाड़ू मुझे कैसे टच करवाया, अब मुझे, मैं वापस से अपवित्र हो गया हूँ, पवित्र होने के लिए मुझे दोबारा नहाना पड़ेगा। तब वो स्वीपर कहता है कि कैसी बातें कर रहे हो, अब तो, अब तो कम से कम, अ, अपने उस पे घमंड मत दिखाओ कि आप ब्राह्मण हो, आपने खुद वो जो काऊ का ग्रीस है उसको टच किया हुआ है। तब मंगल पांडे को बहुत ह्यूमिलिएटिंग फील होता है और वो कैप्टन गॉर्डन से कहते हैं कि तुमने मुझे धोखा दिया। तब कॉ-, कैप्टन गॉर्डन कहते हैं कि मैंने नहीं धोखा दिया, मुझे खुद नहीं मालूम था। तब उस स्वीपर से पूछा था तुम्हें कैसे मालूम, तो स्वीपर ने कहा कि मैं उसी फैक्ट्री में काम करता हूँ जहाँ ये कार्ट्रिज बनता है। और बेसिकली वो काऊ और पिग के ही ग्रीस को क्यों इस्तेमाल कर रहे थे, क्योंकि उन्हें सस्ता पड़ता था। और मैं आपको फिर बता रही हूँ, ब्रिटिशर्स हमेशा प्रॉफिट की तरफ ही, उनका जो ध्यान है वो प्रॉफिट की तरफ होता था। So this is, uh, what these are the just causes कि आखिरकार revolt of 1857 जो है वो क्यों हुआ था, what are the reasons behind कि 1857 रिवोल्ट जो है वो क्यों हुआ था। उसके बाद, आ, आगे चलेंगे और आगे हम डायरेक्टली यहाँ पे आ जाते हैं भाई main events of the revolt, कि आखिरकार रिवोल्ट में कौन-कौन से इवेंट्स जो हैं वो हुए, हुए थे, है ना। तो यहाँ पे ये हमने कॉजेज़ की बात कर ली, इसी तरीके से नंबर ऑफ कॉजेज़ हैं, ये सारे के सारे जो कॉजेज़ हैं इन्होंने लीड किया था एक ऐसे गुस्से को जो जनता द्वारा निकाला गया था in the, uh, in the year 1857 as the revolt of 1857, that is, uh, 1857 ki kranti के थ्रू। अब यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे <clears throat> बात करूँगी कि भाई मेन इवेंट्स क्या-क्या हुए थे रिवोल्ट के, मेन इवेंट क्या-क्या हुए थे, तो यहाँ पे जस्ट अ सेकेंड, बता देती हूँ आपको, यहाँ पे एक स्लाइड थोड़ी सी मिसिंग है बट कोई बात नहीं। आ, सबसे पहले जो है बहरामपुर, बहरामपुर में जो इन्फेंट्री थी नाइनटीन्थ इन्फेंट्री, सबसे पहले वहाँ पे इन्होंने एक तरीके से रिवोल्ट करना शुरू किया। लेकिन बहरामपुर में वो रिवोल्ट इतने बड़े पैमाने पे देखने को नहीं मिला, मतलब उतना ज़्यादा बड़ा हमें यहाँ पे देखने को नहीं मिला था, तो इसीलिए वहाँ पे रिवोल्ट जो है हम कह सकते हैं सप्रेस हो गया था। फिर हम फर्स्ट रेवोल्यूशनरी के नाम से जानते हैं 1857 रिवोल्ट के, अगर फर्स्ट रेवोल्यूशनरी को पूछा जाए कि फर्स्ट रेवोल्यूशनरी कौन थे तो उसका आंसर है मंगल पांडे, जो कि बैरकपुर से उन्होंने रिवोल्ट किया था। थर्टी फोर्थ उनकी इन्फेंट, उनकी जो कैवलरी का नाम था, इन्फेंट नेटिव का नाम था, दैट इज थर्टी फोर्थ, है ना। तो मंगल पांडे जो हैं, मंगल पांडे बेसिकली, तो मंगल पांडे ने यहाँ पे क्या किया था, दो आपके वो थे, दो आपके वो आए हुए थे यहाँ पे, दो इंग्लिश मैन थे, उनको उठाया और उनको गोली मार दी, दोनों को गोली मार दी। हालांकि वो बच गए थे वो बात अलग है, लेकिन उसके बाद मंगल पांडे को जो है ब्रिटिशर्स जो है उन्होंने ऑर्डर दिया कि पकड़ो, लेकिन मंगल पांडे इतने ज़्यादा उनकी स्ट्रेंथ थी कि उनको पकड़ नहीं रहा था। फिर वहाँ पर एक इंसान था पलटू, उसने मंगल पांडे को अपनी ही कम्युनिटी के होने, हिंदू होने के बाद भी, इंडियन होने के बाद भी मंगल पांडे को पीछे से पकड़ लिया, बिट्रे कर दिया, क्योंकि उस टाइम पे वो पलट गया। इस तरीके से मंगल पांडे जो हैं वो ब्रिटिशर्स के हाथ आ गए थे। फिर उसके बाद आप देखोगे बैरकपुर के बाद ये रिवोल्ट कहाँ पे गया था, तो ये जो रिवोल्ट है ये आपका कहाँ पहुंचा, मेरठ पहुंचा। मेरठ, मेरठ में यहाँ पे कई सारे घुड़सवार थे। 9 मई को ये मेरठ पहुंचा था, ठीक है। और अगर मंगल पांडे की बात करूंगी तो उन्होंने उनतीस मार्च, ट्वेंटी नाइन मार्च, 29 मार्च को रिवोल्ट किया था। ये भी, ये डेट भी आप इसको याद रख सकते हो, इन द ईयर 1857। फिर उसके बाद मेरठ कैंटोनमेंट में इन्होंने, मेरठ कैंटोनमेंट में बैरकपुर के बाद मेरठ कैंटोनमेंट में पहुंचा और 9 तारीख को पहुंचा, 9 मई को पहुंचा, और वहां पर जितने भी घुड़सवार थे बेसिकली उनको पकड़ लिया गया, उन लोगों को पकड़ लिया गया। लेकिन रातों ही रात उनको जैसे तैसे वहाँ के लोगों ने छुड़वा दिया। तो रातों रात छुड़वाया तो वो लोग कहाँ जाते, इसीलिए वो लोग कहाँ भाग गए, वो लोग दिल्ली भाग गए। यहाँ से वो लोग दिल्ली चले गए। 9 मई को पकड़े थे और 10 मई को कहाँ चले गए, दिल्ली चले गए। ये आप लोगों को पता होना चाहिए। तो फर्स्ट सेंटर पूछा जाता है भाई पेपर में कि पहला मतलब कि 1857 रिवोल्ट की शुरुआत कहाँ से हुई थी, तो उसका आंसर है मेरठ। मेरठ से शुरुआत मानी जाती है। बहरामपुर में क्योंकि लोग उतने ज़्यादा नहीं थे इसलिए बहरामपुर को फर्स्ट सेंटर नहीं मानते, और बैरकपुर में ज़्यादा लोगों ने रिवोल्ट नहीं किया था। बैरकपुर में जो मेन थे वो कौन थे आपके, मंगल पांडे थे। समझ में आया कि नहीं। फिर यहाँ पे मार्च टू दिल्ली, दिल्ली में चले गए थे कब, 10 मई को। समझ में आया कि नहीं, 10 मई को दिल्ली चले गए थे। और फिर यहाँ से उन्होंने यहाँ पे क्या करना शुरू कर दिया, रिवोल्ट जो है वो शुरू हो गया था। आगे चलते हैं, आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा कि मेरठ विद्रोह ने 1857 के विद्रोह की शुरुआत को चिन्हित किया, मतलब शुरुआत हम यहीं से मानते हैं। फिर यहाँ पे है भारतीय सिपाहियों ने ब्रिटिश अधिकारियों की हत्या कर दी और कैदियों को मुक्त किया, जो मैं आपको बता रही थी। और जिन कैदियों को मुक्त किया गया था वो लोग अगले ही दिन कहाँ चले गए, दिल्ली चले गए थे। और कौन सी तारीख को पहुंचे, तो 9 मई के बाद 10 मई को वो लोग दिल्ली चले गए। आगे चलते हैं। अब यहाँ पे बात हो रही है कैप्चर ऑफ दिल्ली की। किसकी बात हो रही है? Capture of Delhi. अब यहाँ पे आप देखो, जैसे ही घुड़सवार दिल्ली जाते हैं तो ब्रिटिशर्स जो हैं, क्या आपको नहीं लगता वो दिल्ली जाएंगे? वो भी दिल्ली जाएंगे उन लोगों को पकड़ने, उन लोगों को दबाने। लेकिन यहाँ पर दिल्ली में उस टाइम पे मुगल बादशाह कौन हुआ करता था, आप सभी को पता है, बहादुर शाह जफर। बहादुर शाह जफर की उस टाइम पे उम्र हुआ करती थी 82 ईयर्स। 82 ईयर्स के होने के कारण जो है बहादुर शाह जफर इतने एक्टिव लीडर नहीं हुआ करते थे। लेकिन बहादुर शाह जफर को इसीलिए एम्परर ऑफ द इंडिया मान लिया गया था क्योंकि ब्रिटिशर्स ने उस टाइम पे डिक्लेयर कर दिया था कि जो बहादुर शाह जफर हैं वो लास्ट मुगल एम्परर हैं। अब लास्ट मुगल एम्परर क्यों है? द रीज़न इज दैट, जैसे कि आप सभी को पता है, राजा का बेटा कौन होता है? राजा होता है। ये सुनो, राजा का बेटा राजा होता है, या सुनो। लेकिन इन्होंने बोल दिया था कि यहाँ पे जो एम्परर है, बादशाह, बा, बादशाह का जो टाइटल जो आ, हम लोग मुगल्स में देते हैं, बहादुर शाह जफर जो बादशाह हुआ करते थे, एम्परर हुआ करते थे, तो ब्रिटिशर्स ने ये डिक्लेयर कर दिया था कि अब बहादुर शाह जफर के जो बेटे होंगे वो प्रिंस होंगे। प्रिंस कौन होंगे? प्रिंस। तो अब आप यहाँ पे अंदाजा लगा लो प्रिंस का बेटा कौन होता है? प्रिंस का बेटा तो कुछ नहीं होता है ना, राजा का बेटा राजा होता है। लेकिन ब्रिटिशर्स ने डिक्लेयर कर दिया था कि यहाँ पे बहादुर शाह जफर के जो बेटे रहेंगे उनको एम्परर का टाइटल नहीं मिलेगा, उन्हें प्रिंस मिलेगा। क्यों? क्योंकि वो यहाँ पे मुगल साम्राज्य को, मुगल डायनेस्टी को, जिसे बाबर ने इतने पावरफुली फाउंड किया था, उसको यहाँ पे ख़त्म करना चाहते थे। अब यहाँ पे बहादुर शाह जफर हो गए, आपको इनको एम्परर ऑफ द इंडिया मान लिया गया था एक तरीके से। ये हम ये पॉजिटिव साइन भी because it is showing Hindu Muslim unity, Hindu Muslim unity को दर्शाता है। क्यों? क्योंकि कितने सारे हिंदू सेपॉइस, इतने सारे हिंदू इंडियंस, इंडियंस जो उस टाइम पे मेजॉरिटी जिसमें हिंदूज की थी, उनको किसी भी तरीके का हेजिटेशन नहीं हुआ था एक मुगल को अपना एम्परर बनाने में। So this is showing Hindu Muslim unity at that time. So आगे चलते हैं। तो मैं आपको यही बता रही थी, बहादुर शाह जफर को एम्परर बना दिया था यहाँ पे इलेवेंथ मई को। हालांकि बहुत ज़्यादा एजड थे, अबाउट 82 ईयर्स इनकी एज थी, ज़्यादा कुछ कर नहीं पा रहे थे। तो आगे चलते हैं, अब यहाँ पे बात करते हैं कि भाई दिल्ली का फॉल कैसे हुआ। जिस तरीके से मैं आपको बता रही थी कि मेरठ से जो घुड़सवार हैं, जो सेपॉइज हैं, वो लोग कहाँ पे भागे थे? दिल्ली में। तो ब्रिटिशर्स जो हैं वो दिल्ली आ गए थे वहाँ के लोगों को कैप्चर करने, वहाँ के जितने भी सेपॉइज थे जो वहाँ पे रेवोल्यूशनरी थे, जो रिवोल्ट में पार्टिसिपेट कर रहे थे, उन सबको दबाने के लिए, उन सबको पकड़ने के लिए ब्रिटिशर्स भी वहाँ पे आ गए थे। और इस तरीके से हम कह सकते हैं क्योंकि ब्रिटिशर्स के पास आर्म्स, एम्यूनिशंस, उनके पास जो टेक्नोलॉजी थी वो हमसे कहीं ज़्यादा बेहतर थी और कहीं ज़्यादा अच्छी थी। यही कारण है कि उन्होंने हम सबको यहाँ पे कैप्चर कर लिया था और इसीलिए दिल्ली का डिक्लाइन हो गया था। मतलब कि मुगल एम्परर का, मुगल एम्पायर जो है उसका यहाँ पे डिक्लाइन हमें देखने को मिलता है। बहादुर शाह जफ़र की अगर मैं बात करूंगी तो यहाँ पे बहादुर शाह जफ़र के बेसिकली दो बच्चे भी हुआ करते थे, इनका नाम नहीं लिखा है, जस्ट अ सेकेंड। हाँ, यहाँ पे नाम नहीं लिखा है बट मैं आपको बता देती हूँ कि भाई यहाँ पे हुआ क्या था। लगभग छः दिन की फाइट हुई थी दिल्ली में। कितने दिन की फाइट हुई थी? छः दिन की फाइट हुई थी ब्रिटिशर्स और वहाँ के लोगों के बीच में। और फाइनली जो ब्रिटिशर्स हैं उन्होंने क्या कर लिया था कि दिल्ली को कैप्चर कर लिया था और बहुत ही ब्रूटली कैप्चर किया था। लगभग हज़ार से ज़्यादा लोगों को यहाँ पे मार दिया गया था। और बहादुर शाह जफ़र के जो दो बेटे थे और साथ में जो उनका ग्रैंडसन था, उनको यहाँ पे लीड किसने किया था? हडसन ने किया था। ये भी बता देती हूँ, हडसन है ना, कैप्टन हडसन। आपने दिल्ली में हडसन लेक के बारे में भी सुना होगा, इंपॉर्टेंट, वो इन्हीं के नाम पे पड़ी हुई है हडसन लेक। तो यहाँ पे ये जो हडसन है इन्होंने बेसिकली क्या किया था, जो बहादुर शाह जफ़र के जो बेटे हैं, है ना, उनका ग्रैंडसन है, उन तीनों को पकड़ के चांदनी चौक ले गए। और चांदनी चौक में एक बहुत ही फेमस दरवाज़ा है, अगर आप लोग दिल्ली में रहते हो तो आपको पता होगा, खूनी दरवाज़ा उसका नाम है। हालांकि खूनी दरवाज़ा नाम से बहुत सारी जगह भी दरवाज़ा बना हुआ है, बट दिल्ली का खूनी दरवाज़ा थोड़ा सा फेमस है। तो ये जो खूनी दरवाज़ा है, यहाँ पे इन तीनों प्रिंसेस को ले जाकर जो है उनको निर्वस्त्र कर दिया गया था, उनको नेकेड कर दिया गया था और पॉइंट ब्लैंक पे जो है बुलेट को फायर कर दिया गया था। और इस तरीके से जो है, जो, जो बहादुर शाह जफ़र थे उनकी तो डेथ हो गई और साथ में उनके बच्चों की भी इस तरीके से डेथ कर दी, मतलब उनको मार दिया गया था पॉइंट ब्लैंक पे। और उसके बाद इन तीनों को जिंदा लटका दिया गया था कहाँ? खूनी दरवाज़ा के ऊपर। तो खूनी दरवाज़ा इसीलिए नाम है क्योंकि इसकी history भी ब्लडेड है पूरी तरीके से। सो दिस इज़ खूनी दरवाज़ा एंड इंपॉर्टेंस ऑफ खूनी दरवाज़ा किस तरीके से। और उसके बाद इनकी बॉडी को इसी तरीके से टांग दिया गया था, सड़ती रही थी, गलती रही थी। मतलब कि इतने बड़े माइटी मुगल एम्परर को अग, अ, कोई प्रे भी करे कि डिक्लाइन कैसे हो, तो इतना खतरनाक डिक्लाइन तो कभी किसी ने प्रे भी नहीं किया होगा, जिस तरीके से मुगल एम्परर का ईस्ट इंडिया कंपनी ने इस तरीके से उनको आ, क्या कह सक, आ, क्या कह सकते हैं हम कि इस तरीके से उनका इतना ब्रूटली जो है वो डिक्लाइन हुआ था। तो this is fall of Delhi, किस तरीके से दिल्ली फॉल हो चुका है। फॉल की बात इसलिए हो रही है क्योंकि ना अब बचे हैं बहादुर शाह जफ़र और ना ही यहाँ पे बचे हैं आपके बहादुर शाह जफ़र के बच्चे जो उसको आगे ले जाते। इसलिए यहाँ पे बहादुर शाह जफ़र के लिए यहाँ पे एक कहावत भी बोली जाती है कि कितना बदनसीब था जफ़र कि दो गज ज़मीन भी नहीं मिली कुह ए यार में। मतलब कि जहाँ खुद ने उसने जहाँ एम्पायर को स्टैब्लिश किया, जहाँ वो खुद रहा, वहाँ उसको रहने के लिए कब्र भी नहीं मिली, क्योंकि ही डिपोर्टेड टू रंगून और रंगून में ही उनकी डेथ हो गई थी इन द ईयर 1862। आई होप आपको दिल्ली की स्टोरी पूरी की पूरी समझ में आ गई होगी। आगे चलते हैं।
लखनऊ, लखनऊ की मैं बात करूंगी तो अगर मैं लखनऊ की यहाँ पे बात करूंगी तो लखनऊ जो है बेसिकली यहाँ पे अवध का कैपिटल हुआ करता था, अवध है ना, अवध, अवध का कैपिटल हुआ करता था लखनऊ। और ये इंपॉर्टेंट सेंटर भी था 1857 रिवोल्ट का। यहाँ पे अगर मैं बात करूंगी तो ये लीड किसने किया था, तो बेगम हजरत महल ने यहाँ पे इसको लीड किया था। और दूसरी चीज़ यहाँ पे मैं आपको बताऊँ, बेगम हजरत महल जो है वो सेकेंड वाइफ थी वजीद अली शाह की। और यहाँ पे बेगम हजरत महल ने बहुत ही ब्रेवली फॉट किया था, लेकिन अगेन ब्रिटिशर्स जो हैं वो हमसे ज़्यादा मिलिट्री थिंग्स में ज़्यादा सुपीरियर होने के कारण हम अगेन जो है हार गए थे। और इस तरीके से बेगम हजरत महल जो है वो नेपाल चली गई थी और नेपाल एक्चुअली वो बच के बच के भाग गई थी। और नेपाल भागने के बाद उन उनके साथ क्या हुआ, कहाँ गई, उनके बारे में फिर आगे हमें किसी भी तरीके की कोई भी जानकारी प्राप्त नहीं होती है। आगे चलते हैं कानपुर। कानपुर से आप सभी को पता है, कानपुर से नाना साहिब थे जो कि पेशवा बाजीराव टू के अडॉप्टेड सन थे। पेशवा बाजीराव टू के कौन थे? अडॉप्टेड सन थे, है ना। पेशवा बाजीराव टू, बाजीराव टू जो हैं वो एकदम, मुझे तो, मैं जब history पढ़ती हूँ तो मुझे सबसे बेवकूफ़ पेशवा कोई लगता है तो वो बाजीराव टू ही लगता है, क्योंकि उसी के कारण जितने भी एंग्लो मराठा वॉर हुए थे इसी के कारण शुरू हुए थे। खुद के ही आ, मतलब घर का बेदी लंका ढाई वाली जो काम है वो ये बाजीराव टू ही करता था और उसी का अडॉप्टेड सन थे कौन, नाना साहिब, है ना। तो इन्होंने कानपुर से रिवोल्ट को लीड किया था। आपको लोकेशन अब यहाँ पे याद क्या क्या रखना है, तो याद आपको रखना है कि कौन लोकेशन, उस लोकेशन में मेन लीडर कौन था और वहाँ पे किस ब्रिटिश जनरल ने उस एरिया में सप्रेशन किया था, मतलब उनको हराया था या उनसे जो है फाइट की थी। फिर यहाँ पे आप देखोगे बहुत कानपुर में रहे थे, है ना, क्योंकि अडॉप्टेड सन थे तो भाई इनको वो एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे थे एज अ किंग, ये आपको समझ में आ गया होगा। और फिर उसके बाद कानपुर जो है उनको ब्रिटिशर्स ने कैप्चर कर लिया और इस तरीके से 1857 का जो रिवोल्ट है वो कानपुर में सप्रेस हो जाता है। आगे चलते हैं। हम्म उसके बाद अगर हम बात करेंगे कानपुर की, तो कानपुर में यहाँ पे जो नाना साहेब है, नाना साहेब के कमांडर भी हुआ करते थे, उनका नाम है तात्या टोपे। क्या नाम है? तात्या टोपे। अब ये जो नाना साहिब के जो कमांडर हैं तात्या टोपे, इन्होंने स्ट्रगल को क्या रखा, कंटिन्यू रखा, स्ट्रगल कंटिन्यू रखा। लेकिन यहाँ पे जो तात्या टोपे हैं, अगर मैं इनकी बात करूंगी तो तात्या टोपे ने काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल किया ब्रिटिशर्स के साथ, लेकिन स्ट्रगल के बाद जो है तात्या टोपे बेसिकली मैं आपको बताऊँ मध्य प्रदेश चले जाते हैं। और मध्य प्रदेश में इनकी मुलाकात किससे होती है, इनकी मुलाकात होती है मान सिंह तोमर से। किससे होती है?
मान सिंह, नॉट तोमर, सॉरी, मान सिंह से होती है। और ये जो मान सिंह से इनकी जब मुलाकात होती है तो इनके बहुत अच्छे फ्रेंड बन जाते हैं और इनके साथ रिवोल्ट जो है वो मतलब कि लड़ाई जो है वो शुरू कर देते हैं। लेकिन मान सिंह को एक डर हमेशा सताता था कि जो ग्वालियर के राजा हैं वो मान सिंह के ऊपर अटैक कर देंगे और मान सिंह के ऊपर अटैक करने के बाद जो ग्वालियर के राजा हैं वो मान सिंह को भी नहीं छोड़ेंगे, ना ही उसकी फैमिली को छोड़ेंगे। तो यहाँ पे जो ब्रिटिशर्स हैं वो मान सिंह को एक ऑफर देते हैं कि अगर तुम चाहते हो कि ग्वालियर के राजा तुम्हारे ऊपर अटैक ना करें, अगर तुम चाहते हो तो तुम्हें एक काम करना पड़ेगा, और वो काम ये है कि तुम अपने दोस्त तात्या टोपे को हमारे हवाले कर दो, मतलब उसे पकड़वा दो। और यही कारण है कि मान सिंह जो हैं उन्होंने दोस्ती ना चुनते हुए गद्दारी को चुन लिया और तात्या टोपे को जो है वो ब्रिटिशर्स के हवाले करवा दिया और उसको पकड़वा दिया। और इसी तरीके से शिवपुरी के जंगल में तात्या टोपे को हैंग कर दिया जाता है और इस तरीके से तात्या टोपे की भी डेथ हो जाती है। तो तात्या टोपे आपको याद रखना है, नाना साहेब याद रखना है। ये सारे के सारे जो हैं इन्होंने कहाँ से रिवोल्ट किया था, कानपुर से। फिर उनका सेवेंथ अप्रैल 1859 में इनको कैप्चर कर देते हैं, शिवपुरी ले जाते हैं और इस तरीके से शिवपुरी में जो है इनकी क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है। आगे चलते हैं, ये आपके तात्या टोपे हो गए। झांसी, वेरी इंपॉर्टेंट झांसी, जहाँ से हमें पता है कि हमारी खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी जो है उनका जो एरिया था, रिवोल्ट का एरिया था, वो कौन सा था, झांसी। चलिए तो अब हम नेक्स्ट टॉपिक की तरफ मूव करें, नेक्स्ट सेंटर की तरफ मूव करें, दैट इज झांसी। झांसी से आप सभी को पता है खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी की हम बात करते हैं। और झांसी जो है इनके हस्बैंड गंगाधर राव की मृत्यु होने के बाद ये अपने बच्चे के साथ अकेली हो गई थी और लगभग पूरे राज्य की जो भागदौड़ है इन्होंने अपने हाथों में संभाली थी। और क्योंकि इनका जो बच्चा है उसकी कुछ टाइम बाद डेथ हो जाती है तो वो एक बच्चे को गोद ले लेती है, दैट मीन्स इनका एक अडॉप्टेड सन हो जाता है। और उस अडॉप्टेड सन को जो डॉक्ट्रिन ऑफ लेप्स के तहत, क्योंकि वो उनका खुद का सगा बेटा नहीं होता इसलिए मानते नहीं है, और अंग्रेज ऐसा चाहते थे कि झांसी जो है वो अंग्रेज़ों में लेप्स हो जाए, इसलिए डॉक्ट्रिन ऑफ लेप्स जो है वो झांसी के ऊपर भी अप्लाई किया था। लेकिन रानी लक्ष्मीबाई ने बहुत अच्छे से ब्रेवली फॉट किया था विथ ईस्ट इंडिया कंपनी। तो ये जो है ये बेसिकली झांसी की रानी की कहानी है। और फिर उसके बाद इन्होंने लड़ाई करने के बाद बेसिकली हीरोज़ के साथ इन्होंने लड़ाई की थी। फिर उसके बाद इन्होंने आगे जाके ग्वालियर के महाराजा को गद्दी से हटा के तात्या टोपे जो है उनको ज्वाइन किया था, तात्या टोपे को ज्वाइन किया था। और इन्होंने ग्वालियर में उसके बाद ग्वालियर से भी इन्होंने रिवोल्ट किया था। तो झांसी तो इनका सेंटर रहा ही था, साथ में जब ये ग्वालियर गई थी तो इनका एक सेंटर ग्वालियर भी बन गया था जहाँ से इन्होंने जो है लड़ाई की हुई थी। तो ये आपका बेसिकली इनका हो गया। और फिर उसके बाद ये जो है इस बैटल में शहीद हो जाती है। आगे चलते हैं, फिर आते सॉरी। फिर हम बात करते हैं बिहार। बिहार से थे आपके कुंवर सिंह। कुंवर सिंह जो कि 80 साल के थे। 80 साल के होने के बाद भी इतने सारे सेंटर्स में अगर हम देखें तो बहुत उम्र उम्र दराज रेवोल्यूशनरी की उम्र दराज हम अगर बात करें व्यक्तियों की तो एक तो आपके बहादुर शाह जफर थे जो 82 ईयर्स के थे, दूसरे आपके आगे कुंवर कुंवर सिंह जो कि आपके 80 साल के थे। लेकिन डिफरेंस देखो, बहादुर शाह जफर 82 इयर्स होने के बाद भी वो एक अच्छे लीडर बन के नहीं उभर पाए। वहीं पे कुंवर चैन सिंह भी उसी उम्र के थे, फिर भी इन्होंने ऐसा हीरो के लिए फॉट किया था 1857 का रिवोल्ट, जिसे आज दुनिया याद रखती है। तो इनका जो नेतृत्व नेतृत्व का एरिया था that was Bihar, Kunwar Kunwar Singh. तो आप ये इस चीज़ को नाम याद रखोगे ना, आ रहा रीजन था बेसिकली बिहार का वो। अभी हम अभी तक मैंने आपको स्टोरीज बताई हैं कि कौन कौन की क्या क्या स्टोरीज रही, किस तरीके से उन्होंने लड़ाई की। अब ये प्रीलिम्स पॉइंटर चार्ट आ गया, इस चार्ट को आपको बिल्कुल अच्छे से याद करना है। Means this this chart should be on your finger tips. समझ में आया कि नहीं? अगर सो सो भी रहे हो आप और सोते सोते भी पूछ ले कि भाई कानपुर से कौन था, झांसी से कौन था, तो आप बोल दो, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबसे पहले दिल्ली, दिल्ली की कहानी मैं सुना चुकी हूँ आपको, बहादुर शाह टू थे और साथ में इनके साथ बेसिकली बहादुर शाह टू तो नाम के लीडर थे, लेकिन इनका एक कमांडर था जिसका नाम था बख्त खां। बहुत इंपॉर्टेंट है ये जो बख्त खां है, इसने ही जो है दिल्ली में जो मेन लीड किया हुआ था रिवोल्ट को, वो भक्त खां था। और यहाँ पे ब्रिटिश जनरल कौन था तो आपको बता सक बता ही चुकी हूँ, हडसन, हडसन लेक भी है दिल्ली में, तो उससे आप याद रख सकते हो। फिर आते हैं हम लखनऊ। लखनऊ पे मैं आपको बता चुकी हूँ बेगम हजरत महल, बिरजिस कादिर और अहमद उल्ला। बिरजिस कादिर कौन था? ये कोई नहीं था, हजरत महल का ही बेटा था बिरजिस कादिर, ठीक है, बेटा था। तो हजरत महल याद रखना है, बिरजिस कादिर। और यहाँ पे जो बेसिकली ओपोनेंट थे वो थे हेनरी लॉरेंस। किसने यहाँ पे लखनऊ पे कौन था? हेनरी लॉरेंस, और साथ में ना कैम्पबेल भी थे, मैं आपको बता दूं कैम्पबेल भी थे। सेकंड आते हैं हम कानपुर। कानपुर से आप सभी को पता है नाना साहिब थे, राव साहिब थे, और नाना साहिब के साथ ही इनके वो भी थे मिलिट्री मैन थे तात्या टोपे, अजीमुल्ला खां भी थे। तो ये लोग जो थे ये कानपुर से थे और कानपुर में सप्रेशन करने के लिए आए थे कॉलिन कैंपबेल, नाम याद रखना है कॉलिन कैंपबेल का। नेक्स्ट बात करते हैं झांसी ग्वालियर, दस बार बता चुकी हूँ, रानी लक्ष्मीबाई थी और साथ में तात्या टोपे, क्योंकि तात्या टोपे ने वहाँ पे मान सिंह के साथ दोस्ती करी थी और फिर बाद में इनको शिवपुरी में हैंग कर दिया गया था। तो यहाँ पे थे general Hugh Rose. General Hugh Rose, ये तो आई थिंक मुझे याद कराने की जरूरत नहीं, ये तो बच्चों बच्चों को भी याद रहता है। फैज़ाबाद की बात करूंगी तो फैज़ाबाद से थे मौलवी अहमद उल्ला, ठीक है, मौलवी अहमद उल्ला वेरी इंपॉर्टेंट, आप लोग इसको याद रखोगे। नेक्स्ट है फर्रुखाबाद। फर्रुखाबाद से कौन था? तो Tofazzal Hasan Khan, Tofazzal Hasan Khan is from, was from Farrukhabad. Second आते हैं बैरकपुर। बैरकपुर में आपको पता ही है उनतीस मार्च को सबसे पहली जो सेपॉय म्यूटिनी हुई थी वो किसने की थी? मंगल पांडे ने की थी। इवन मैं आपको बताऊं मंगल पांडे इतने इनोसेंट थे, मतलब कि अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई मान लीजिए टाटा की कंपनी है, तो मैं बोलूँ कि टाटा की कंपनी है उसमें कितने एम्प्लॉय हैं, फॉर एग्जांपल आप बताइए मुझे। और फिर मैं आपसे पूछूं कि टाटा की जो कंपनी उसने अपनी ऑल ओवर वर्ल्ड में कहाँ कहाँ ब्रांचेस खोल के रखी है। फिर मैं आपसे बोलूँ टाटा जो, जो टाटा की कंपनी है उस वो कौन कौन से प्रोडक्ट्स बनाती है, क्योंकि टाटा की कंपनी जो है, टाटा का नमक आपने सुना ही होगा कितना ज़्यादा फेमस है। बट अभी मैंने जो क्वेश्चन पूछे आप लोगों से नहीं बन रहे होंगे। द रीज़न इज़ दैट आप लोग उसके बारे में अवेयर नहीं हो। हालांकि गूगल सर्च करोगे so you will get the minute detail information about that, but अभी आपको नहीं पता है। तो सेम जब मंगल पांडे, जो मैं उनको बता आपको बता रही थी, मंगल पांडे के बहुत अच्छे दोस्त थे कैप्टन गॉर्डन, तो मंगल पांडे जो हैं वो कैप्टन गॉर्डन से पूछते हैं कि ये ईस्ट इंडिया कंपनी है क्या। बात ये नहीं है कि उन्होंने पूछा, बात ये है कि आखिरकार मंगल पांडे को पता ही नहीं है ईस्ट इंडिया कंपनी क्या है। ये मंगल पांडे को नहीं पता, मतलब मेजॉरिटी ऑफ द इंडियंस जो उस टाइम पे रह रहे थे उनको नहीं पता ईस्ट इंडिया कंपनी क्या है। तब कैप्टन गॉर्डन रिप्लाई करते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी कुछ और नहीं बल्कि लालचियों का ग्रुप है। मतलब कि यहाँ पे जो है सिर्फ जो इनका काम है that is lust, greed and profit, that's it. तो ये आपके मंगल पांडे हैं जिन्होंने 29 मार्च को बैरकपुर से सेपॉय म्यूटिनी में, मतलब इमीडिएट कॉज के कारण इन्होंने यहाँ पे रिवोल्ट किया था। आगे चलते हैं बरेली, राय बरेली से कौन था आपका, तो खान बहादुर खान, और इस इनको सप्रेस किसने किया था, तो कैंपबेल ने सप्रेस किया हुआ था। देन आपका इलाहाबाद और बनारस से कौन था, तो लियाकत अली, वेरी इंपॉर्टेंट। ये सारे के सारे जो भी बता रही हूँ सभी इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स पॉइंट के हिसाब से। इलाहाबाद और बनारस से थे मौल, मौलवी लियाकत अली। कर्नल जो थे यहाँ से कर्नल ऑनसेल, इन्होंने यहाँ पे सप्रेस किया था। नेक्स्ट हम यहाँ पे आते हैं बागपत यूपी, बागपत यूपी से शाह महल थे। देन राजस्थान से कौन था, राजस्थान में भी ये रिवोल्ट चला था, ऐसी बात नहीं है। तो जयदयाल सिंह और हरदयाल सिंह, जयदयाल और हरदयाल जो थे वो राजस्थान से इन्होंने मेन लीडर बन के उभरे थे। और फिर हम बात करते हैं असम की। असम की अगर हम बात करेंगे तो कंडा परेश्वर सिंह और मनी राम दत्त, और मनी राम दत्त बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि मनी राम दत्त जो हैं उनका रिवोल्ट एरिया कौन सा था। तो ऑप्शन आपको दे देंगे नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश। तो बता देना आप कि इसका जो आंसर सही है दैट इज असम, है ना। तो ये आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, सारे इंपॉर्टेंट है। कौन सा लीडर किस प्लेस से है, किसने सप्रेस किया है, इन चीज़ों को आप बहुत अच्छे से याद रखोगे, मैं अभी बता दे रही हूँ। <clears throat> आगे चलते हैं उड़ीसा। उड़ीसा से कौन था, सुरेंद्र शाह, उज्जवल शाह। ये जो शाही लिखा हुआ है सुरेंद्र, जिसमें से सुरेंद्र शाही जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, एक बार पीएससी पूछ भी चुका है। सुरेंद्र, सुरेंद्र शाह जो हैं वो कहाँ से एसोसिएटेड है, किस रीजन से उन्होंने रिवोल्ट किया था, तो इन्होंने उड़ीसा से रिवोल्ट किया था। बिहार की हम बात करेंगे तो बिहार में 80 साल के कुंवर सिंह थे जिन्होंने यहाँ पे विद्रोह की चिंगारी को फैलाया था, और साथ में थे इनके साथ अमर सिंह, जिसमें से कुंवर सिंह ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
आगे चलते हैं, बात हो रही है कुल्लू की, है ना। कुल्लू से कौन था? तो राजा प्रताप सिंह। ये भी आप याद रख सकते हो, हालांकि इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट स्टिल आप इसको याद रख सकते हो कि अगर बाय चांस कभी इस तरीके का क्वेश्चन पूछ ले तो कम से कम आपसे ये क्वेश्चन जो है वो गलत ना हो। समझ में आया कि नहीं? आगे चलते हैं। अब आखिरकार इसका रिवोल्ट का सप्रेशन कैसे हुआ, कैसे सप्रेशन हुआ? देखा जाए तो ये revolt 1857 से ज़रूर शुरू हुआ था, लेकिन ये लगभग एक साल से ज़्यादा तक चला था, सबसे पहली बात। और उसके बाद ये सप्रेस कब हुआ था? मतलब इतना बड़ा एक साल तक कोई विद्रोह चल रहा है, अलग अलग रीजन्स में चल रहा है, तो इसको एक दिन में सप्रेस करना मुश्किल था, दो दिन में सप्रेस करना मुश्किल था। इवन आप यहाँ पे देखोगे तो ये जो रिवोल्ट है ये लगभग एक साल तक चला था, 1857 से शुरू हुआ था और लगभग 1858 के मिड में आते आते इसको सप्रेस किया गया था। कई सारे लोगों को यहाँ पे मृत्युदंड दे दिया गया था, एनेक्सेशन कर लिया गया था, कई लोगों ने खुद ही जो है सुसाइड कर लिया था, कोई एस्केप हो गया था। इस तरीके से मेन लीडर्स के गायब होने के कारण यहाँ पे जो रिवोल्ट है वो सप्रेस हो गया था, है ना। फिर यहाँ पे लिखा हुआ है 1858 के 14 मंथ्स बाद after the outbreak of Meerut peace was finally proclaimed by Lord Canning, है ना। एक्चुअली यहाँ पे गवर्नर जनरल कोई और थे, जब लॉर्ड कैनिन आ गए थे 1858 में, तब हमने देखा कि लॉर्ड कैनिन जो हैं उनके आने के बाद 1858 में कुछ हद तक इस रिवोल्ट को लगभग 14 महीने बाद यहाँ पे सप्रेस कर दिया गया था और हमें शांति देखने को मिली थी। हालांकि ब्रिटिशर्स इस चीज़ से बहुत ज़्यादा अवेयर हो गए थे। किस बात से अवेयर हो गए थे? इस बात से अवेयर हो गए थे कि अब जो है हमें नेक्स्ट स्टेप उठा, बिल्कुल सोच समझ के उठाना है, और हमें लग रहा है कि यहाँ पे इन भारतीय जो हैं वो किसी तरीके का रिवोल्ट करने वाले हैं तो हम पहले से ही सतर्क हो जाएं, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ कुछ अगेन यहाँ पे कुछ कुछ इंपॉर्टेंट लीडर्स, लीडर्स नहीं, ब्रिटिश जनरल के नाम लिखे हुए हैं जिन्होंने किसी रीजन को सप्रेस किया है या वहाँ पे उन्होंने इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है, तो ये आप लोग देखेंगे। जिसमें से सबसे पहले है जनरल जॉन निकलसन, इन्होंने दिल्ली को कैप्चर किया था। साथ में हडसन तो थे, हडसन और निकलसन दोनों थे, निकलसन भी आप याद रखेंगे। ट्वेंटियथ सितंबर 1857 को इन्होंने जो है बेसिकली क्या किया था, दिल्ली को कैप्चर कर लिया था। नेक्स्ट आते हैं हमारे मेजर हडसन, हडसन जिसको मैं बता रही थी जो कि दिल्ली में थे, इन्होंने बहादुर शाह जफर के सन और ग्रैंड सन, जो मैं आपको घटना बता रही थी खूनी दरवाज़ा का जो कि चांदनी चौक के पास था, वो इसी हडसन ने वो हरकत की हुई थी। तो हडसन और निकलसन जो हैं उन्होंने दिल्ली में उनका इंपॉर्टेंट रोल रहा है कैप्चर करने में और रिवोल्ट को सप्रेस करने में, दोनों याद रखोगे। फिर आ जाते हैं हम ह्यू वीर, ह्यू व्हीलर। ह्यू व्हीलर जो हैं इन्होंने जो नाना साहिब थे कानपुर के, उनके फोर्सेस को सप्रेस किया था। तो डिफेंस अगेंस्ट नाना साहिब की फोर्सेस को कब किया था? 26 जून 1857 समझ में आया कि नहीं? आगे चलते हैं। फिर है जनरल नील। जनरल नील की मैं बात करूंगी तो आ, बनारस और इलाहाबाद, आप सभी को पता है बनारस और इलाहाबाद कितनी सेक्रेड प्लेसेस हैं। बनारस में गंगा नदी है, इलाहाबाद में भी गंगा यमुना का संगम है। तो जो पानी है वो कौन से कलर का होता है? नीले कलर का। तो ऐसे याद रख सकते हो कि जनरल नील जो थे वो बनारस और इलाहाबाद वाली रीजन में इन्होंने जो है रिवोल्ट को सप्रेस किया था। कब किया था? जून 1857 में। फिर हम आते हैं हेनरी लॉरेंस के ऊपर। हेनरी लॉरेंस जो कि चीफ कमिश्नर थे अवध के। अवध को तो फालतू में ही एनेक्स कर लिया था, मतलब कि वहाँ तो नेचुरल सक्सेसर भी था, उसके बाद भी वहाँ पे बता दिया था कि भाई एडमिनिस्ट्रेशन सही से नहीं चल रहा है तो हम कैप्चर कर रहे हैं, और अंग्रेज़ों ने उसको कैप्चर कर लिया था बहुत ही बेकार तरीके से। तो ये चीफ कमिश्नर थे अवध के, और यहाँ पे इन्होंने बेसिकली अवध है ना, इसकी कैपिटल हुआ करती थी लखनऊ, जहाँ से बेगम हजरत महल थी, यहाँ पे उन्होंने क्या किया था, इसको सप्रेस किया था। आगे चलते हैं, हैवलॉक की बात हो रही है। हैवलॉक ने भी लखनऊ में पार्टिसिपेट किया था और लखनऊ में इन्होंने रिबेलियन को सप, क्या किया था, सप्रेस किया था। तो ये जो पॉइंट्स हैं ये ब्रिटिशर्स के हैं, किसको उन्होंने सप्रेस किया था, किसके साथ क्या किया था और क्या इनका रोल रहा था, ये आप याद रखोगे। और डेट जो है पूरी डेट आपको याद नहीं हो सकती तो पूरी डेट याद करने की जरूरत नहीं, बट हाँ ईयर पता होना चाहिए कि 1857 चल रहा है या फिर 1858 चल रहा है। आगे चल रहे हैं, नेक्स्ट आता है विलियम टेलर एंड आई। इन्होंने आराह, आराह कहाँ है अभी बता रही थी, कुंवर सिंह जो थे, कुंवर सिंह जो कि बिहार से थे वो आराह से ही थे, ये आपकी बिहार वाला है आराह, आराह बिहार में। तो विलियम टेलर और आई ने कहाँ से सब, कहाँ किसको सप्रेस किया था, तो आराह को। देन आता है यहाँ पे कैंपबेल। कैंपबेल में कौन था, कानपुर। कानपुर से कौन थे, नाना साहेब, इन, इनको सप्रेस किया था। फिर से आ जाते हैं कॉलिन कैंपबेल, इन्होंने लखनऊ को भी फाइनली रीऑक्यूपाइड किया था। लखनऊ जहाँ से कौन थी, बेगम हजरत महल, ठीक है, कैंपबेल। तो आप देखो लखनऊ में तो दो तीन आ गए, दो तीन आ गए कि नहीं आ गए, तो इन सबके नाम आपको याद रखने। फिर से कर्नल कैंपबेल, मतलब इनका तो नाम कितनी बार आ रहा है, बहुत लोगों को सप्रेस किया। बरेली, बरेली से, बरेली में इन्होंने सप्रेस किया था रिवोल्ट जो है, है ना। ह्यूरोज, ह्यूरोज आप सभी को पता है भाई, झांसी को भी उन्होंने कैप्चर किया था। फिर झांसी के बाद रानी लक्ष्मीबाई क्योंकि ग्वालियर गई थी तो इनको, इन्होंने ग्वालियर को भी नहीं छोड़ा, उसको भी रिकैप्चर कर डाला। सेकंड आते हैं कर्नल ऑनसेल। ऑनसेल की मैं बात करूंगी तो इन्होंने बनारस को किया था। हालांकि बनारस में कर्नल नील भी गए थे, लेकिन विद्रोह इतना बड़ा था कि यहाँ पे ब्रिटिश जनरल हैं वो चेंज भी हो रहे थे। समझ में आ रहा है कि नहीं? आगे चलते हैं। अब आखिरकार ये रिवोल्ट जो है ये फेल क्यों हो गया? हमने एक साल तक, लगभग डेढ़ साल तक हमने इतनी लड़ाई की, इतना ज़्यादा विद्रोह किया, उसके बावजूद भी ये रिवोल्ट फेल क्यों हो गया था? What are the causes of the failure of the revolt? तो आप देखोगे कि सबसे पहली बात तो हमारे यहाँ पे यूनिटी नहीं थी, लैक ऑफ यूनिटी। दूसरी चीज़ आप यहाँ पे देखोगे हमारे पास बहुत अच्छे कम्युनिकेशन के मीन्स नहीं थे। ब्रिटिशर्स के पास रेलवे लाइन्स थी, टेलीग्राफ था, फ़ोन थे, कम्युनिकेशन के बहुत सारे मेथड थे जिससे वो one way communication, two way communication करके अपनी बात को जल्दी से जो है दूसरे सेंटर पे पहुंचा देते थे।
बट हमारे पास तो कुछ नहीं था। हमने अपना सिंबल किसको बनाया था? रोटी को बनाया था। और दूसरा सिंबल हमने किसको बनाया था? दूसरा सिंबल हमने कमल को बनाया हुआ था। यस और नो? दूसरा सिंबल हमने किसको बनाया था? कमल को बनाया था। तो एक जो पर्सन है, जो भी मान लीजिए एक ये गांव है, इस गांव में कोई लीडर है, तो ये जो लीडर है ये बहुत सारी रोटियों को बनवाएगा और इन रोटियों को एक एक घर में जाके दे देगा। जिस घर ने उस रोटी को एक्सेप्ट कर ली, मतलब वो इस रिवोल्ट में 1857 की क्रांति में भागी, भाग, भाग लेना चाहता है, पार्टिसिपेट करना चाहता है और लड़ेगा, है ना। और, अ, जो, अ, यहाँ पे जो नेक्स्ट लीडर है, अब यहाँ पे मान लीजिए किसी घर ने एक्सेप्ट किया, अब इस घर ने दूसरे गांव में ले जाकर ये रोटी दे दी, और जिस पर्सन ने यहाँ एक्सेप्ट किया वो बहुत सारी रोटी बनवाएगा और अगेन वो पूरे गांव में डिस्ट्रीब्यूट करेगा। इस तरीके से रोटी को सिंबल बनाया गया था 1857 रिवोल्ट का, और एक घर से दूसरे घर ले जा ले जाकर यहाँ पे क्या किया गया था, अ, डिस्ट्रीब्यूट किया गया था। फिर यहाँ पे दूसरा सिंबल है कमल। कमल को दूसरा सिंबल बनाया गया था। कमल को कैसे कि फॉर एग्जांपल एक जगह मीटिंग हो रही है, बीच में रख दिया है कमल, जो भी इस पर्सन को कमल उठाएगा और वो सर्कुलेट करेगा, सर्कुलेट होते होते जो भी जिसके पास भी लास्ट में आएगा वो नेक्स्ट मीटिंग में ले जाएगा और वहाँ पर रख देगा। तो इस तरीके से कमल और रोटी दोनों को ही वो बनाया गया था सिंबल। हमारे पास अच्छे कम्युनिकेशन ही नहीं थे कि हम जो है लोगों को गैदर करने के लिए कम्युनि-, कम्युनिकेट करके लेटर्स लिख के, लेटर्स भी लिखे गए थे, ऐसा नहीं है, बट हम जल्दी से कम्युनिकेट, कम्युनिकेट कर पाए ऐसा हमारे पास कुछ साधन नहीं था। और अगर हम कम्युनिकेट कर भी लेते और वो ब्रिटिशर्स के हाथों लग जाता तो हमारे लिए ही वो डिफ़ॉल्ट हो जाता, यस और नो। इसलिए यहाँ पे आप देखोगे तो रोटी और कमल को एज अ सिंबल बनाया गया था 1857 रिवोल्ट का। दूसरी चीज़, हमारे पास रिसोर्सेज लिमिटेड थे, मनी, मैन, आर्म, आप देखो फाइनेंशियल रिसोर्सेज बहुत कम थे। हम सिर्फ हमारे पास जो खुद की अंदर की ताकत थी उससे लड़ रहे थे, बाहर की जो एफिशिएंसी वाली जो चीज़ें हैं उसको हमने ऐड ऑन किया ही नहीं था। इफेक्टिव लीडरशिप नहीं थी भाई। हमने, अ, देखेंगे तो यहाँ पे no doubt Rani Lakshmibai, the, the iconic figure of bravery, है ना, तात्या टोपे, नाना साहिब, बहुत लोग थे, कुंवर सिंह 80 साल की उम्र में भी उन्होंने लड़ाई की, बहुत सारे लोग थे, लेकिन उसके बावजूद भी एक इफेक्टिव लीडर जो होता है ना, जो सबको गाइड करे कि इस दिन यहाँ से रिवोल्ट शुरू होगा, इस दिन यहाँ होगा, सारे के सारे लोग यहाँ जाओ लड़ने, वो सारा का सारा यहाँ पे हम देखें तो मैनेजमेंट ठीक से नहीं था। रिवोल्ट जिस दिन डिसाइड किया था इस दिन शुरू होना, उसके पहले ही शुरू हो गया, मतलब कि हमारे पास प्रॉपर प्लानिंग और स्ट्रैटेजी भी नहीं थी। यही सारे कुछ कारण हैं जिसकी वजह से ये जो रिवोल्ट है ये यहाँ पे फेल हो गया था। मिडिल क्लास लोगों ने यहाँ पे सपोर्ट नहीं किया। फिर दूसरी चीज़, ब्रिटिशर्स हमसे बहुत ज़्यादा सुपीरियर थे in terms of planning, in terms of procedure, in terms of arms and ammunition, in terms of आप कह सकते हो स्ट्रैटेजीज, हर चीज़ में ब्रिटिशर्स हमसे ज़्यादा सुपीरियर थे और यही कारण है कहीं ना कहीं हम जो हैं ब्रिटिशर्स से क्यों हार गए थे। आगे चलते हैं।
कॉजेज हो गए। लैक ऑफ यूनिटी, यूनिटी नहीं थी, गेम प्लान हमने प्लानिंग प्रॉपर नहीं की थी, हमारे पास अनडिसिप्लिन्ड सिपाहीज थे, ब्रिटिशर्स के पास डिसिप्लिन्ड थे, है ना। ये सारी की सारी चीज़ें भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब आखिरकार रिजल्ट क्या हुआ 1857 रिवोल्ट का, तो रिजल्ट आप सभी को पता है कि यहाँ पे <coughs> जो जितने भी लोग थे वो सप्रेस हो गए थे। ईस्ट इंडिया कंपनी का जो रूल है वो ख़त्म हो गया था और यहाँ पे एक क्राउन रूल शुरू हो गया था। मतलब अभी तक जो है गवर्नर जनरल रूल करता था, अब यहाँ पे वाइसरॉय रूल करेगा। तो ये एडमिनिस्ट्रेशन में चेंजेस हमें देखने को मिले थे कि अब यहाँ पे भारतीय प्रशासन में जो है उसमें नियंत्रण कौन करेगा, एक बोर्ड ऑफ कंट्रोल करेगा जो कि ब्रिटेन से रूल करेगा। मतलब अब भारत से रूल नहीं होगा। हालांकि रूल तो उन्हीं का हो रहा है ना, चाहे यहाँ से हो चाहे वहाँ से हो, रूल तो उन्हीं का हो रहा है, उन्हीं का हो रहा है। तो ये कुछ कुछ चीज़ें थी जो हमें 1857 रिवोल्ट के बाद देखने को मिली। और उसके बाद यहाँ पे ब्रिटिश और सतर्क हो गए, तो उन्होंने जो इंडियन सिपाहीज थे जिनको वो लोग आर्मी में रिक्रूट करते थे उनका नंबर भी कम कर दिया। क्यों? क्योंकि उन्होंने ही रिवोल्ट किया था, तो उनको क्या कर दिया, वो हटाना शुरू कर दिया। तो ये सारी की सारी जो कुछ कुछ चीज़ें हैं ये हमें देखने को मिली थी 1857 रिवोल्ट के बाद। आगे चलते हैं, दिस इज जस्ट वही रिजल्ट बताया गया है। अब इसका सिग्निफिकेंस क्या है, रिवोल्ट का सिग्निफिकेंस आप देखोगे तो सिग्निफिकेंस वही है कि भाई यहाँ पे सबसे पहले तो एक प्लेटफॉर्म तैयार कर दिया गया था बाकी सारे रिवोल्ट्स के लिए। दूसरा सिग्निफिकेंस ये है कि women's like, women's like Rani Lakshmibai who is an iconic figure of bravery, Begum Hazrat Mahal, these all played an important role for women empowerment. ये सुनो, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हम कह सकते हैं कि एक तरीके से अवेयरनेस जनरेट हो गई थी ब्रिटिशर्स के कॉलोनियलिज्म की। चौथी चीज़ हम यहाँ पे कह सकते हैं इसकी इंपॉर्टेंस में आप देखोगे तो हमें पता चल गया कि हमारे, हम कितने पानी में, हमारे पास आर्म्स की कमी है, अम्यूनिशंस की कमी है, हमारे पास डिसिपल, डिसिप, डिसिप्लिन में रहने वाले सिपाहीज की कमी है, एक प्रॉपर लीडर की कमी है। तो हमें अपनी कमियों के बारे में पता चल गया था। जब तक हमें अपनी कमियों के बारे में पता नहीं चलेगा हम उसमें वर्क कैसे करेंगे। तो कहीं ना कहीं इंडियंस ने उसके ऊपर वर्क करना भी शुरू किया। साथ में हम कहेंगे कि ये जो रिवोल्ट है उसने ब्रिटिशर्स को भी आगाह कर दिया कि हमारे अंदर भी दम है, हमें कमज़ोर मत समझो। क्योंकि रिवोल्ट होने के बाद ही तो आपका क्राउन एक्ट आया था जिसमें जो आ, हमारा जो भी रूल चलेगा, जो भी कंट्रोल होगा, अब वो इंडिया से नहीं बल्कि ब्रिटेन से होगा। यस और नो, बोर्ड ऑफ कंट्रोल बना दिया था, सेक्रेटरिएट बना दिया गया था। तो ये सारी की सारी जो चेंजेस हुए हैं ये कहीं ना कहीं एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, इंपॉर्टेंस है बेसिकली 1857 रिवोल्ट का। चेंजेस क्या पूछे थे, एडमिनिस्ट्रेशन में क्या-क्या चेंजेस हुए हैं, तो सिंपल सी बात है ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन जो इंडिया के ऊपर एडमिनिस्ट्रेशन चल रहा है वो ब्रिटेन से चलेगा, सेक्रेटेरिएट से चलेगा। सेक्रेटरी और वाइसरॉय बन गए थे, पहले गवर्नर जनरल थे, अब चेंज होके वाइसरॉय आ गया। ये एक चेंज हुआ था, मतलब गवर्नमेंट का रीऑर्गेनाइजेशन हुआ था, ये आप लोग देख सकते हो।
Then act of जो पार्लियामेंट आया था उसमें ईस्ट इंडिया कंपनी के रूल को चेंज करके ब्रिटिश क्राउन में कर दिया था, जो मैं आपको भी बता रही थी। और साथ में जो अथॉरिटी है इंडिया पे, इंडिया के ऊपर अथॉरिटी, जो भी रूल्स बनाना है, जो भी डिसीजंस लेना है, जो भी ऑर्डर देना है, वो सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट करेगा इंडिया के लिए। और ये सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट कहाँ बैठ रहा था? ब्रिटेन में बैठ रहा था। आगे चल रहे हैं, ये जो बेसिकली प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन में क्या क्या चेंजेस हुए, एडमिनिस्ट्रेशन में क्या क्या चेंजेस हुए, ये मेंस के टॉपिक है, तो इसको अभी मैं यहाँ पे डिस्कस नहीं करूँगी क्योंकि मेंस में लिखने को आता है, प्री में आपसे ये क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे। हाँ, अब यहाँ पे बेसिकली ये आपसे पूछा जाता है कि भाई नेशनलिस्ट व्यू की अगर मैं बात करूँगी, है ना, व्यू की अगर मैं बात करूँगी कि क्या क्या लोगों का क्या क्या कहना था, क्योंकि यहाँ पे आप देखो अभी पिछले साल की बात है, पाइका रिबेलियन हुआ था, पाइका रिबेलियन उड़ीसा में, तो उड़ीसा सरकार ने सेंट्रल गवर्नमेंट से दरख्वास्त की थी कि हमारा जो पाइका रिबेलियन है उसको फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस मानो, ना कि 1857 revolt को मानो। तो ये तो डिबेटेबल टॉपिक है, इस पर आप कॉमेंट करके बताना कि आप लोगों की क्या राय है कि किसे फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस मानना चाहिए। इसी तरीके से कुछ कुछ लीडर्स हैं जिसमें से ए हो ह्यूम, बाल गंगाधर तिलक, वी डी सावरकर, इनका ये कहना है कि इसे फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस माना जाएगा क्योंकि बहुत ही बड़े अमाउंट में, लार्ज नंबर में हमें यहाँ पे लोगों का पार्टिसिपेशन देखने को मिला है अगेंस्ट ब्रिटिशर्स। फिर यहाँ पे अगर हम आगे चलेंगे आगे चलेंगे तो यहाँ पे बात हो रही है मार्क्सिस्ट व्यू की। मार्क्सिस्ट व्यू, मार्क्सिस्ट व्यू में कौन कौन आ जाते हैं? विपिन चंद्र आ जाते हैं। इनका ये कहना है ये कोई रिवोल्ट नहीं था, बल्कि दो ऑपोजिट ग्रुप के बीच में सिर्फ लड़ाई थी, कोई भी रिवोल्ट नहीं था। तो इन्होंने क्या बोला था? इन्होंने कहा था it was just struggle between two opposing classes, that is Indian and Britishers, दो ऑपोजिट क्लासेस में लड़ाई थी। This is Marxist view, ठीक है। पेपर में अगर आएगा कि ये लड़ाई वाला ये किसने दिया है, किसने क्या किया, तो आप बता पाओगे। अब मैं बात करती हूँ भाई ब्रिटिशर्स की कि भाई इन्होंने, ब्रिटिश ने क्या बोला। तो ब्रिटिश ने, ब्रिटिशर्स ने इसको बिल्कुल इनसिग्निफिकेंट माना, सिग्निफिकेंट माना ही नहीं। फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस तो ब्रिटिशर्स इसको कहते ही नहीं। ब्रिटिशर्स सिर्फ और सिर्फ इसको किस नाम से पुकारते हैं? सेपॉय म्यूटिनी। मतलब कि जो इनके सिपॉय थे उन्होंने बस ये विद्रोह किया था, दैट्स इट. बाकी क्लासेस ने पार्टिसिपेट किया, कितने बड़े अमाउंट में विद्रोह हुआ, उनका उससे कोई लेना देना नहीं है। उन्होंने सिर्फ इसको क्या माना है, उन्होंने सिर्फ इसको सेपॉय म्यूटिनी की तरह माना है। समझ में आया कि नहीं? तो ये किसका व्यू है? ब्रिटिशर्स का व्यू है। ब्रिटिशर्स में जैसे कि जेम्स फर्ग्यूसन है, जी बी मेलिसन है, जॉन काय है, ये सारे के सारे लोग आ जाते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, नेशनलिस्ट, इंडियन नेशनल का व्यू देखें तो भाई अलग अलग व्यू है। किसी ने इसको फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस माना है, किसी ने रिवोल्ट माना है। तो यहाँ पे जैसे महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, बी आर अंबेडकर है, तो इन्होंने कहा था ये एक बहुत बड़ी अपराइजिंग थी, बहुत बड़ा विद्रोह था ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में। और इन्होंने ये भी माना है कि इंडिया की जो असली शुरुआत है स्ट्रगल की ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में, वो शुरुआत जो है वो हमें अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से ही देखने को मिली है।
रीजनल व्यू आ जाते हैं कि भाई किस किस ने क्या क्या बोला था। तो जैसे आर सी मजुमदार है, आर सी मजुमदार ने कहा था ना तो ये पहला है, ना ही तो ये नेशनल है और ना ही ये वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस है। तो यहाँ पे neither it is neither it is first nor it is national and nor it is a war of independence. ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, कई बार पेपर में पूछी जा चुकी, अच्छे से याद कर लेना आप लोग इस लाइन को। देन है हमारे पास सुरेंद्र नाथ सेन, ये उस टाइम पे गवर्नमेंट ऑफिशियल हुआ करते थे, मतलब कि गवर्नमेंट की तरफ से बुक्स वगैरह लिख-, लिखा करते थे और ये पेपर में पूछा भी जा, जा चुका है। इतनी सारी बुक्स में से जो ऑफिशियल बुक है या गवर्नमेंट की तरफ से ऑथर इस टाइम पे कौन था, तो वो थे सुरेंद्र नाथ सेन। इन्होंने यहाँ पे क्या लिखा था, इन्होंने लिखा था धार्मिक लड़ाई के रूप में ये शुरू हुआ था, स्वतंत्रता संग्राम के रूप में समाप्त हुआ था। मतलब कहीं ना कहीं धार्मिक कारणों के कारण ये जो विद्रोह है इसकी शुरुआत हुई थी, लेकिन इसमें अन्य और कारण जो है वो एड ऑन होते गए, चाहे पॉलिटिकल हो, इकोनॉमिक हो, एडमिनिस्ट्रेटिव हो या इमीडिएट हो, वो सारे एड ऑन होने के बाद इसने अपना जो शेप है वो पॉलिटिकली मोल्ड कर लिया था। तो ये भी पॉइंट आप लोग इसको याद रखोगे। फिर यहाँ पे बात करती हूँ मैं वी डी सावरकर की। वी डी सावरकर की बात करूंगी तो इन्होंने तो भाई इसको पहला भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का पहला युद्ध माना है, फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस ही इसको माना हुआ है, तो ये भी याद रखना है। देन है S N Sen, S N Mukherjee और आर सी मजुमदार। इन्होंने इसको क्या बोला है, तो भाई इन्होंने अलग-अलग विद्रोह की श्रृंखला के रूप में इन्होंने देखा, मतलब इन अगर यहाँ से पेशेंट्स लड़ रहे हैं तो उन्होंने कहा ये पेशेंट्स की लड़ाई है, अगर यहाँ से विमेन लड़ रही तो ये विमेन की लड़ाई है, मतलब उसको एक नाम इन लोगों ने नहीं दिया है। तो ये कुछ कुछ आपके व्यूज़ हैं, इसको याद रख लेना। कुछ क्वेश्चंस मैं करवा देती हूँ ताकि आप लोगों को यहाँ पे कंफ्यूजन ना हो। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है कि भाई from which of the following places did Kunwar Singh, a prominent leader of the revolt of 1857 revolt, कहाँ से उन्होंने अपने आप को लीड किया था? बिहार से, मध्य प्रदेश से, राजस्थान से, उत्तर प्रदेश से। सिंपल सा आंसर है बिहार। आरा बिहार से थे, 80 साल के थे, बता चुकी हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन से terrorist, terrorist was not affected by the, sorry not terrorist, terrorist, territories, इसमें से कौन सी टेरिटरी जो है 1857 रिवोल्ट के, अ, इफेक्ट में नहीं आई थी, ये आप लोग मुझे कमेंट करके बताओगे। लखनऊ, जगदीशपुर, चित्तौड़ और झांसी। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें से आपको बताना है कि, अ, वर्ष के विद्रोह में, अ, sorry with reference to the revolt of the 1857, इनमें से आपको बताना है कि इनमें से कौन से दोस्त ने किसको कैप्चर किया था और ब्रिटिशर्स ने उसको यहाँ पे क्या कर दिया था, हैंग कर दिया था। ऑप्शन है नाना साहेब, कुंवर सिंह, खान बहादुर, तात्या टोपे। मतलब कि ता-, इनमें से कौन से लोग हैं, अ, जिसको ब्रिटिशर्स ने हैंग किया था क्योंकि उसके दोस्त ने उसके साथ धोखा दे दिया था, बिट्रे कर दिया था। ये कहानी भी मैं आपको बता चुकी हूँ, तो आई होप आपको इसका आंसर पता होगा। ये भी आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ कि I am not going to take the correct answer of this question.
ओके, तो 1857 revolt जो है बहुत डिटेल में मैंने आपको पढ़ा दिया है, एक एक इवेंट आपको डिस्क्राइब कर दिया, क्या क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है जो यहाँ से आ सकते हैं वो भी बता दिया है। और अभी बता रही हूँ 1857 revolt is very important zone for MPPSC prelims examination because every year one और two questions has been asked from this area. तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो बताया है उसको अच्छे से पढ़ लेंगे, उसको अच्छे से याद कर लेंगे ताकि एग्जाम में किसी भी तरीके की कोई भी आपको दिक्कत ना हो। So that's all for today. Thank you everyone.